नमस्कार बच्चों, आज के बहुविकल्पी प्रश्न यानी वन लाइनर्स क्वेश्चंस जो हैं ये नेताजी का चश्मा पाठ के लिए हम कर रहे हैं। इस पाठ के लेखक स्वयं प्रकाश हैं। तो पहला प्रश्न है, नेताजी का चश्मा पाठ के लेखक कौन हैं? इसका उत्तर है, नेताजी का चश्मा पाठ के लेखक हैं स्वयं प्रकाश। सेकंड क्वेश्चन है, स्वयं प्रकाश का जन्म कौन से सन में हुआ था? इसका उत्तर है सन उन्नीस सौ सैंतालीस। स्वयं प्रकाश का जन्म कहाँ हुआ था? इसका उत्तर है इंदौर। प्रश्न है, स्वयं प्रकाश किस पत्रिका पत्रिका के संपादन से जुड़े हुए हैं? इसका उत्तर है वसुधा। वसुधा पत्रिका से लेखक स्वयं प्रकाश जुड़े हुए हैं। फिर प्रश्न आता है, स्वयं प्रकाश को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? इसका उत्तर है पहल। प्रश्न है, हालदार साहब कंपनी के नाम से उस कस्बे से कितने दिनों के बाद निकलते थे? हालदार साहब कंपनी के काम से पंद्रह दिनों के बाद बाहर जाते थे। प्रश्न है, कस्बे में किस चीज़ का छोटा सा कारखाना था? किसका कारखाना था? आपने कहानी भी पढ़ी है, तो यह था सीमेंट का कारखाना। उत्तर क्या है? कस्बे में सीमेंट का कारखाना लगाया गया था। प्रश्न है, शहर के मुख्य बाजार के चौराहे पर किस नेताजी की प्रतिमा लगी हुई थी? इसका उत्तर है सुभाष चंद्र बोस। प्रश्न है, नेताजी की प्रतिमा की वेशभूषा कैसी थी? उत्तर में आएगा फौजी। प्रश्न है, नेताजी की प्रतिमा पर कैसा चश्मा लगा हुआ था? उनकी प्रतिमा पर सामान्य काले फ्रेम का चश्मा लगा हुआ था। दूसरी बार जब हालदार साहब ने देखा तो चश्मे का फ्रेम किसका बना हुआ था? दूसरी बार देखा तब गोल तार का फ्रेम लगाया गया था। हालदार साहब ने चश्मे के बदलते रहने के बारे में किससे पूछा? किससे पूछा था? पान वाले से। प्रश्न है, नेताजी की प्रतिमा को चश्मे कौन सा चश्मे वाला पहनाता था और बदलता रहता था?
उत्तर आएगा कैप्टन चश्मे वाला। प्रश्न है, नेताजी की प्रतिमा किस मास्टर जी ने बनाई थी? उत्तर में आएगा मोतीलाल। प्रश्न है, हालदार साहेब किसमें बैठ कर के चले गए? उत्तर आएगा जीप में बैठ कर के वह चले गए। प्रश्न है, उस कस्बे से हालदार साहब कितने साल तक गुजरते रहे? उत्तर आएगा दो साल। प्रश्न है, नेताजी की प्रतिमा की आंखों पर चश्मा क्यों नहीं था? क्यों? क्योंकि कैप्टन मर गया था। प्रश्न है, आखिरी बार नेताजी की प्रतिमा पर हालदार साहेब ने किसका बना हुआ चश्मा देखा था? आखिरी बार चश्मा जो देखा था वह था सरकंडे का। सरकंडा एक तिनका होता है, तिनके वाली घास होती है और बच्चों ने तिनके की घास का चश्मा बना करके उनकी प्रतिमा पर लगा दिया गया था और हालदार साहब ने उसे लास्ट बार देखा था। हालदार साहेब की आंखें क्यों भर आई थी? कैप्टन को याद करके उनकी आंखें भर आई थी। कैप्टन द्वारा नेताजी की प्रतिमा पर बार बार चश्मा लगाना उसकी कौन सी भावना को बताता है? उत्तर में आएगा देश प्रेम को बताता है। प्रश्न है, कस्बे में ओपन एयर सिनेमा घर कितने थे? उत्तर है दो। प्रश्न है, कस्बे में लड़कों के कितने स्कूल थे? उत्तर है एक। प्रश्न है, नेताजी की प्रतिमा को देखते ही क्या याद आ जाता था? दिल्ली चलो याद आ जाता था। प्रश्न है, हालदार साहेब के अनुसार आजकल देशभक्ति क्या चीज़ होती जा रही है? उनके अनुसार मजाक की चीज़ होती जा रही है देशभक्ति, मजाक की। प्रश्न है, पान वाला किस मिजाज का आदमी था? उत्तर है खुश। प्रश्न है, लाल काली बत्तीसी किसकी थी? उत्तर में आएगा पान वाले की। प्रश्न है, कैप्टन के सिर पर क्या था? उत्तर है गांधी टोपी। प्रश्न है, कैप्टन का व्यक्तित्व कैसा था? उत्तर है मरियल लंगड़ा। प्रश्न है, हालदार साहेब चौराहे पर क्या खाने के लिए रुके थे? उत्तर आएगा पान खाने के लिए रुके थे। प्रश्न है, नेताजी की प्रतिमा टोपी की नोक से कोट के दूसरे बटन तक कितने फुट ऊंची थी? उत्तर आएगा दो फुट।
प्रश्न है, हालदार साहब को हर बार कस्बे से गुजरते हुए किस बात की आदत पड़ गई थी? तो चौराहे पर भी रुकते थे, पान भी खाते थे और मूर्ति को भी ध्यान से देखते थे, यानी उपर्युक्त सभी। उत्तर आएगा उपर्युक्त सभी। प्रश्न है, नेताजी का चश्मा पाठ में पान वाला कैसा आदमी था? मोटा भी था, काला भी था, खुशमिजाज भी था, तो ये सारे सभी। प्रश्न है, वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल। नेताजी का चश्मा पाठ में शब्द किसने कहे? ये कहे हैं पान वाले ने। प्रश्न है, साहेब कैप्टन मर गया। नेताजी का चश्मा पाठ में शब्द किसने कहे? पान वाले ने कहे थे। नेताजी का चश्मा पाठ में कैप्टन कौन है? कैप्टन चश्मे वाला है। नेताजी की मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा देखकर हालदार साहेब कैसे खड़े हो गए? अटेंशन खड़े हो गए थे वो। पान वाले के उदास होने का क्या कारण था? क्योंकि कैप्टन की मृत्यु हो गई थी। प्रश्न है, नेताजी की मूर्ति बनाने वाला मोतीलाल पेशे से क्या था? टीचर था वो, अध्यापक था। प्रश्न है, चश्मे वाले की देशभक्ति के सामने कौन नतमस्तक था? उत्तर है हालदार साहब। प्रश्न है, पान वाले के अनुसार नेताजी की मूर्ति का ओरिजिनल चश्मा कहाँ गया? उत्तर आएगा, मास्टर जी बनाना भूल गए। प्रश्न है, हालदार साहेब को किस प्रकार का व्यक्ति कहा गया है? उत्तर है भावुक। नेताजी की मूर्ति को देखते ही क्या याद आने लगता था? तुम मुझे खून दो। प्रश्न है, नेताजी की मूर्ति वाले कस्बे से हालदार साहेब कब गुजरते थे? हर पंद्रहवें दिन गुजरते थे। ये आपका 43 क्वेश्चंस हैं नेताजी का चश्मा पाठ से। अगर इस पाठ से संबंधित आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। और इस पाठ की मैंने समरी और एक्सप्लेनेशन भी अपने चैनल पर बताई है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.